Hello everyone, welcome back to the RANA ACADEMY. So आज के लेक्चर के अंदर हम, अ, क्लास नाइन्थ ICSE Physics का जो चैप्टर 4 है उसके बी पार्ट का टॉपिक करेंगे जिसका नाम है Simple Barometer. एक्चुअली में कुछ टॉपिक्स हमारे सिलेबस में इस साल के एक्चुअली सिलेबस में नहीं है, बट फिर भी कुछ सब्सक्राइबर्स का मेरे को रिक्वेस्ट आई है कि आप जितने भी टॉपिक्स हैं आपके बुक के अंदर वो सारे के सारे आप डिस्कस कर दीजिए। अगर आपको ये जानना है कि कौन सा सिलेबस में है कौन सा सिलेबस में नहीं है, तो डाउट सेशन के अंदर मैंने इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाई है फॉर क्लास नाइन्थ, जिसके अंदर आपको पता लगेगा कि कौन सा टॉपिक जो है वो आपने इस साल करना है और इस साल नहीं करना है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट, देखिए बैरोमीटर क्या है और किस तरह से वो काम करता है ये जानने से पहले हम उसके थोड़ी हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं। सो एक्चुअली में इस चीज की शुरुआत हुई जब एरिस्टोटल ने ये कहा कि nature fears of empty space. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि नेचर में ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहां पर हम एक वैक्यूम क्रिएट कर सकते हैं। मतलब हर जगह पे आपके जो एयर के पार्टिकल्स हैं वो ऑटोमेटिकली उस जगह को फिल कर देते हैं अगर वहां से किसी मैटर को हटाया जाए, तो वैक्यूम कभी भी एग्जिस्ट नहीं कर सकती। बट इन सेवनटीन सेंचुरी कुछ लोग जब अपने जमीन में से पानी को ऊपर निकाल रहे थे with the help of a pump, तब उनको एक्चुअली पता लगा कि एट द हाइट ऑफ 10.3 मीटर्स उसके बाद आपका जो पानी का लेवल है वो रेज नहीं हो रहा है। मतलब पानी का लेवल ग्राउंड से 10.3 मीटर के हाइट से अगर नीचे होगा तो पानी बाहर आ जाएगा, लेकिन अगर आपका लेवल 13.3 से ऊपर चला जाए तो पानी का जो लेवल है वो इस पॉइंट से ऊपर नहीं जाता है। तब उस टाइम जो गैलीलियो थे उनका ये कहना था कि एक्चुअली में पाइप के अंदर कोई सक्शन फोर्स एग्जिस्ट करती है जिसकी वजह से जो पानी है उसका लेवल आपका ऊपर की तरफ जाता है और वो जा सकता है up to till height of, uh, 10.3 metres, because उसके बाद ये जो फोर्स है ये आपकी वीक हो जाती है जिसकी वजह से जो पानी है वो आपका जो है ऊपर रेज नहीं करता है। अब इस चीज का जो जवाब है वो दिया हमारे टोरिसेली ने। टोरिसेली ने एक्चुअली में एक सिंपल एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये समझाया कि कैसे ये सब आपका टेक प्लेस करता है। उन्होंने क्या किया कि एक एक्सपेरिमेंट के अंदर उन्होंने एक लॉन्ग ट्यूब लिया जिसके अंदर उन्होंने पानी डाल दिया। पानी डालने के बाद उसको ऊपर से क्लोज करके उस शैलो पूल के अंदर डाला और डालने के बाद इसके जो नीचे का जो लिड है उसको ऑन कर दिया, मतलब ओपन कर दिया। जैसे इसको ओपन किया तो उन्होंने ये देखा कि एक्चुअली में पानी का जो लेवल है वो यहां से नीचे की तरफ गिरा और जो पूल के अंदर पानी का लेवल है थोड़ा सा रेज हुआ। बट आफ्टर सम टाइम जब उन्होंने इस हाइट को मेजर किया तब जाके उनको पता लगा कि एक्चुअली में ये जो हाइट है ये 10.3 मीटर्स की ही है।
तब उनको सबसे बड़ी खुशी इस बात की हुई कि एक्चुअली उन्होंने एक ऐसा रीजन क्रिएट कर दिया था जहां पर कोई भी हवा नहीं है। तो उनके लिए ये क्या है, ये सिर्फ एक वैक्यूम है। तो एरिस्टोटल ने कहा था कि एक्चुअली कोई वैक्यूम आप एग्जिस्ट नहीं कर सकते, बट इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये पता चल गया था कि यहां पर हमारा वैक्यूम क्रिएट हो सकता है। इस वैक्यूम का नाम रखा गया टोरिसेली वैक्यूम या टोरिसेलियन वैक्यूम के नाम से भी हम इसको जानते हैं। अब हुआ ये कि इस एक्सपेरिमेंट के अंदर जब ये सारी ऑब्जर्वेशन टेक प्लेस कर रही थी, तब उन्होंने एक्चुअली ये सोचा कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या रीजन है इसके पीछे का। वैक्यूम की कहानी तो वहीं पे ही खत्म हो गई थी, बट बाद में उनको समझ में आया कि एक्चुअली में आसपास इसके जो रीजन है ना, वहां पर एग्जिस्ट करता है आपका एयर, और वो जो एयर है वो इस पर लगातार प्रेशर एक्ट करता है इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, और वो जो प्रेशर इस पे एक्ट करता है, पानी का जो कॉलम इस लेंथ के अंदर है ना, उसके, अ, प्रेशर को ये एक्चुअली में बैलेंस करता है। तो मतलब कहना बहुत सिंपल था, कहना ये था कि आसपास होती है एयर, वो एयर इस पर एग्जर्ट करती है हमारी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जैसे कि आप यहाँ पे आप देख सकते हो, उस एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से जो पानी का जो लेवल है वो आपका ऊपर या नीचे होता है in order to balance this water pressure. तो जब ये दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं तब मेरे पानी का लेवल एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आकर फिक्स हो जाता है। ठीक है, तो सारी जो चीज है वो एक्चुअली इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर बेस्ड है कि हमारा जो पानी का प्रेशर जो ये वाटर कॉलम एग्जर्ट कर रहा है वो बाहर वाले एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बिल्कुल बराबर हो जाए। इस एक्सपेरिमेंट के बारे में जब ऑब्वियस है कि लोगों को लगा कि, आ, उस टाइम के जो फिजिसिस्ट थे, खासतौर पे अगर हम गैलीलियो की बात करते हैं, उनका एक्चुअली ये मानना था कि हमारा जो एटमॉस्फेयर है जिसका जो एयर होता है उसका कोई अपना वेट नहीं होता, और अगर उसका कोई वेट नहीं है तो वो कोई भी प्रेशर एग्जर्ट नहीं कर सकता। बट फिर हमारे टोरिसेली ने क्या किया, उन्होंने एक्चुअली सेम एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया with a liquid which is more denser as compare to that of the water. तो उन्होंने इस्तेमाल किया मर्कुरी। तो जहां तक हम मर्कुरी के बारे में जानते हैं, एज कंपेयर टू वाटर इसकी डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है। इसकी डेंसिटी होती है thirteen point five two, five, uh, three four gram per centimetre cube, और अगर मैं पानी की बात करूं तो इसकी जो डेंसिटी है वो 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। तो अगर अप्रोक्सीमेटली अगर मैं बात करूं तो 13.5 टाइम्स ज्यादा ये डेंसर होती है एज कंपेयर टू वाटर। अब जब उन्होंने मर्क्यूरी का इस्तेमाल करके सेम एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया तब उनको पता लगा कि ये जो हाइट यहाँ पे है ये जस्ट आपकी 76 सेंटीमीटर है।
इस हाइट का इस्तेमाल करके, इसके डेंसिटी का इस्तेमाल करके और जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था उसका इस्तेमाल करके हमें ये बात समझ में आ गई थी कि ये एग्जैक्टली वही प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है जो पानी एग्जर्ट करता है जब उसकी हाइट होती है 10.3 मीटर्स। तो कहने का मतलब सिर्फ ये हुआ कि उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के through with the help of a mercury एक पोर्टेबल, मतलब नॉट पोर्टेबल ऑफ कोर्स हम इसको इधर से उधर नहीं ले जा सकते, बट एक स्मॉल वर्जन बना दिया इतने बड़े सिस्टम का टू अंडरस्टैंड that कि हमारे आसपास एयर होती है जो कि प्रेशर एग्जर्ट करती है और वो बैलेंस करती है मेरे length of a mercury column को। क्लियर? और जिस टाइम हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर और ये जो मर्क्यूरी कॉलम है इसका जो प्रेशर है वो दोनों एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं, उस टाइम जो मेरा, अ, लेवल है मर्क्यूरी का वो एक पॉइंट पे आके रुक जाता है। उसके ऊपर वाला जितना रीजन आप देख रहे हो वहां पे कंप्लीट वैक्यूम है एंड, अ, अ, वो उस वैक्यूम को बेसिकली हम टोरिसेलियन वैक्यूम का नाम देते हैं। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। और इसीलिए बेसिकली कहा भी जाता है ना कि हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर एक्चुअली में बराबर होता है 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी के। तो 76 सेंटीमीटर ऑफ मर्क्यूरी का मतलब एग्जैक्टली यही होता है। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब हम बैरोमीटर की तरफ चलते हैं। तो जैसे मैंने आपको कहा कि इन 1643 Torricelli first designed a simple barometer, uh, using mercury as a barometric liquid. अब आपको दिखा दूं कि ये एग्जैक्टली इस तरह से आपका दिखाई देता है। अगर आप यहां पर ध्यान से देखें then you will get to know that कि ये जो हाइट आप यहां देख रहे हो ना, इस हाइट की वैल्यू होती है 76 सेंटीमीटर। और एक सबसे अच्छी बात इसमें ये है, ये अब ध्यान से प्लीज देखिए कि इसका मेनिस्कस कैसे है, इसका अपवर्ड मेनिस्कस है। तो क्या है कि इस मर्क्यूरी के हेल्प से ना, एक्चुअली मर्क्यूरी जो है वो डेंसर बहुत होने की वजह से इसका जो मेनिस्कस बनता है वो अपर मेनिस्कस बनता है, और जब हम पानी की बात करते थे तो उसमें लोअर मेनिस्कस बनता है। तो रीडिंग के लिए अपर मेनिस्कस सबसे बेस्ट होता है। तो क्या होता है, इसका जो सब, सबसे ऊपर वाला टॉप मोस्ट पॉइंट होता है ना, वहां से लेके ये जो ट्रफ है ना, ये जो आपका मर्क्यूरी का लेवल है ना, इसके, जब हाइट हमने मेजर करी तो ये 76 सेंटीमीटर हमें मिल जाता है। और ये आपका क्या है, कंप्लीट वैक्यूम है यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं बैरोमेट्रिक हाइट को। सो देखिए, बैरोमेट्रिक हाइट जो है डिफरेंट डिफरेंट प्लेस में सिर्फ तभी चेंज होती है अगर उस पॉइंट पर उसके एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है अगर आपका वो चेंज होता है। अगर आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर हर पॉइंट पे हर प्लेस पे एक जैसा है तो बैरोमेट्रिक हाइट पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बट कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं जो हमें पता होने चाहिए। पहला पॉइंट कहता है the barometric height remains same even when the shape of the tube is changed or the length of the tube submerged inside the mercury in the trough is changed or the tube is tilted from its vertical position. मतलब पता क्या है? मतलब एक्चुअली में ये है कि अगर आपके पास ये पाइप की जगह पे अगर आप मान लो ऐसे जिगजैग मैनर का एक पाइप ले लेते हो, सपोज ऐसे एक पाइप आप ले लेते हो, और इसके अंदर आपने मर्क्यूरी को फिल किया और मर्क्यूरी फिल करके बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे ही आपने नीचे इसके अंदर ट्रफ के अंदर डाल दिया, तो जो मर्क्यूरी है ना वो एग्जैक्टली इस लेवल तक पहुंचेगा अपने आप ही। तो शेप चाहे कोई भी हो, शेप चाहे कोई भी हो, फिर भी जो इसकी वर्टिकल हाइट होती है वो अभी भी 76 सेंटीमीटर ही आती है। अगर आप उसको टिल्ट भी कर देते हो तो अगर टिल्ट भी कर दोगे तो मर्क्यूरी का लेवल जो है वो अपने आप आपका रेज करेगा, सच that कि अगर मैं वर्टिकली उसकी हाइट चेक करूँ तो अभी भी वो 76 सेंटीमीटर ही आपका दिखाई देता है। इसके अलावा अगर हम किसी बैरोमीटर की बात करते हैं ना, तो उस बैरोमीटर के अंदर हमारा परफेक्ट वैक्यूम होता है। अगर मान लीजिए किसी वजह से इसके अंदर पानी के ड्रॉपलेट्स चले जाते हैं, अगर मान लो यहाँ पे पानी के ड्रॉपलेट इसमें चले गए, तो पानी का ड्रॉपलेट यहाँ पर जाते ही, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर बहुत कम होता है, तो ये एकदम से वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। अब जो हमारे पास मर्क्यूरी के वेपर्स हैं और अगर मेरे पास पानी के वेपर्स हैं, तो पानी के वेपर्स जो हैं वो बहुत हैवी होते हैं एज कंपेयर टू मर्क्यूरी के, जिसकी वजह से ये जो आपका वाटर का वेपर है ये इसके ऊपर क्या करेगा, प्रेशर एक्सर्ट करेगा, जिसकी वजह से ये जो लेवल है ये थोड़ा सा आपका और डिक्रीज कर जाता है। तो एक बात हमेशा याद रखना, अगर एक नॉर्मल सिचुएशन की बात करूँ तो कोई भी बैरोमीटर की अगर आप बात करेंगे तो वो 76 सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर मेरे किसी भी बैरोमीटर की हाइट 76 सेंटीमीटर से कम है तो वो बैरोमीटर को कहा जाएगा एज ए फॉल्टी बैरोमीटर, और वो फॉल्टी बैरोमीटर इसलिए है क्योंकि the barometric height of a faulty barometer will be less than the actual atmospheric pressure. क्यों? क्योंकि अगर पानी उसके अंदर चला गया और पानी जाने के बाद पानी जो है वो एकदम से वेपर में कन्वर्ट हुआ, वेपर में कन्वर्ट होने के बाद वो क्या करेगा, इसके ऊपर अपना प्रेशर एक्सर्ट करेगा, और प्रेशर एक्सर्ट होने की वजह से जो उसका लेवल है वो आपका और ज्यादा नीचे गिर जाता है। क्लियर हो गया? अब नेक्स्ट हमारे पास ये आता है कि क्या एडवांटेज थी मर्क्यूरी का इस्तेमाल करना एज कंपेयर टू वाटर। तो अगर आप ध्यान से इन पॉइंट्स को देखोगे तो आपको एक एक पॉइंट करके सभी समझ में आ जाएँगे। सबसे पहली बात, डेंसिटी ऑफ मर्क्यूरी इज 13.6 10 की पावर 3 केजी पर मीटर का cube, which is of course greater than that, that of a liquid, खासतौर पर जब हम पानी की बात करते हैं। एंड इसकी डेंसिटी ज्यादा होने की वजह से हमें हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर मिल जाता है 0.76 मीटर हाइट पर ही। अदरवाइज अगर आप पानी की बात करो तो वो 13.3 मीटर जाकर आपको मिलता है, ठीक है ना। सो, uh, इसकी डेंसिटी ज्यादा होने की वजह से जो आपका हाइट ऑफ मर्क्यूरी कॉलम है जो बैलेंस करता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, वो सिर्फ और सिर्फ 76 सेंटीमीटर ही होता है। दूसरी बात, वेपर प्रेशर की अगर बात करता हूं मर्क्यूरी की, तो बहुत निग्लिजिबल होता है, इतना निग्लिजिबल कि अगर टोरिसेली वैक्यूम के अंदर वो थोड़ा सा वो वेपर है भी है तो वो मेरे बैरोमेट्रिक हाइट के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं डालता है। तो ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज था। तीसरा, मरकुरी ना, अगर आपने कभी देखी होगी तो मरकुरी कभी भी आपका स्टिक नहीं करता ग्लास के साथ। थर्मोमीटर के अंदर आप देखते हो कि मरकुरी का इस्तेमाल होता है, अल्कोहल थर्मोमीटर भी होते हैं, बट जो हम नॉर्मल घर में यूज करते हैं उसमें मरकुरी थर्मोमीटर्स होते हैं एंड वो कभी भी आपका स्टिक नहीं करता ग्लास के साथ, इसलिए मरकुरी का इस्तेमाल किया जाता है थर्मोमीटर्स के अंदर। फोर्थ पॉइंट, जो सरफेस है ना मेरे मरकुरी की, वो शाइनिंग एंड ओपेक होती है, मतलब मैं उसके आर पार नहीं देख सकता, जिसकी वजह से रीडिंग लेना और भी आसान हो जाता है। और दूसरा, ये प्योर स्टेट में हमें आराम से अवेलेबल है, इसलिए हम मरकुरी का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट हमारे मन में आता है कि वाटर का क्या डिसएडवांटेज है एज ए बैरोमेट्रिक लिक्विड। जो उसकी एडवांटेज है वही इसकी डिसएडवांटेज है। तो सबसे पहली बात, अगर मैं डेंसिटी की बात करूं पानी की, तो वो बहुत कम है as compare to density of a density of what, mercury. तो नियरली 13.3 या 13.4 मीटर पे जाकर आपको वो पानी का कॉलम मिलता है जहां पर ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बैलेंस करता है। अब इतने बड़े ट्यूब को मेंटेन करना वो हमारे लिए बहुत ही इनकन्वीनियंट है, ठीक है ना। तो उसकी जगह पे क्या इस्तेमाल करेंगे, एक छोटा बैरोमीटर का इस्तेमाल करेंगे जिसकी हाइट लगभग हम वन मीटर की ट्यूब ले लेते हैं, ठीक है। कोई भी चेंजेस आएंगे तो वो उसी में टेक प्लेस कर जाएगा अगर मैं मर्क्यूरी का इस्तेमाल करता हूं। दूसरा, वेपर प्रेशर इसका बहुत हाई होता है, जिसकी वजह से जो इसकी रीडिंग आती है वो हमारी इनएक्यूरेट आती है। और तीसरा सबसे बड़े जो ड्रॉबैक था वो यही था कि ये मेरे ग्लास के साथ स्टिक कर जाता है, ठीक है। तो रीडिंग लेने में ना कहीं ना कहीं एक्यूरेसी आएगी ही आएगी, इनएक्यूरेसी आपकी आएगी ही आएगी। फोर्थ पॉइंट आपका ये कहता है कि पा, जो पानी है आपका वो ट्रांसपेरेंट है। अगर पानी ट्रांसपेरेंट है तो रीडिंग लेने में ना बहुत ही मुश्किल आती है। और दूसरी बात सबसे बड़ी बात बताऊं, इसमें लोअर मेनिस्कस बनता है, तो रीडिंग लेनी सच में बड़ी मुश्किल हो जाती है अगर मैं पानी की बात करता हूं। सो, इस Simple Barometer के डिसएडवांटेज क्या है, इसके डीमेरिट्स क्या है। सबसे पहला डीमेरिट तो देखो यही है कि ये ग्लास ट्यूब का बना हुआ है और इसमें कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है। अगर मतलब हल्का सा भी कुछ इस पर लगा तो वो क्रैक कर सकता है, टूट सकता है, तो ये इसके सबसे बड़ा डीमेरिट है, ठीक है। दूसरा, जो ट्रफ है ना हमारा ट्रफ, मतलब ट्रफ जैसे कि मैं बात कर रहा हूं इस वाले के, ये देखो ये वाले ट्रफ की बात कर रहा हूं, ये ओपन है, ये बिल्कुल ओपन है। तो ओपन होने की वजह से सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि इसके अंदर कहीं से भी इंप्योरिटी आ सकती है और वो मिक्स हो सकती है मेरे मर्क्यूरी के साथ, ठीक है। तो ये मेरा सेकंड पॉइंट है। थर्ड पॉइंट कहता है कि it is inconvenient to move. देखिए चाहे बैरोमीटर आपका एक मीटर का हो गया, लेकिन उसको उठाकर एक जगह से दूसरी जगह जाना बहुत ही मुश्किल होता है और it is very inconvenient, portable नहीं है, इसलिए इसका भी एक डीमेरिट है। फोर्थ पॉइंट की अगर बात करूं मैं, तो मैं इस ट्यूब के साथ कोई भी स्केल अटैच नहीं कर सकता। अब स्केल अटैच क्यों नहीं कर सकता, मैं आपको इस एग्जांपल से बताता हूं। देखिए मान लीजिए कि आपने ना क्या किया, एक स्केल ले लिया और उस स्केल को मान लेते हैं कि आपने इसके साथ ऐसे अटैच कर दिया, ठीक है। मान लेते हैं ये क्या है, मेरा स्केल है और आपने इसके साथ अटैच कर दिया और जो स्केल है उसका जीरो टच होना चाहिए इस लेवल ऑफ मर्क्यूरी के साथ।
अब समझने वाली बात यह है कि अगर मान लेते हैं कि आपका बाहर का प्रेशर एकदम से आपका क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। अगर बाहर का प्रेशर इंक्रीज होगा तो क्या होगा, बाहर का प्रेशर इंक्रीज होगा तो यहाँ पे जो मरकरी का लेवल है ये अप हो जाएगा। मरकरी का लेवल अप हो जाएगा तो यहाँ पर तो लेवल डाउन हो जाएगा ना। मतलब पहले मेरा मरकरी का लेवल सी पॉइंट पे था, अब वो यहाँ पर आ जाएगा। स्केल मेरा सिर्फ यहाँ तक अटैच्ड है, तो इतने रीजन का क्या होगा, मेजर नहीं ना कर पाओगे। और अगर मान लो बाहर का एटमॉस्फेयर प्रेशर आपका कम हो जाता है तो क्या होगा, बाहर का अगर एटमॉस्फेयर प्रेशर कम हुआ तो यहाँ से मरकरी नीचे गिरेगा, तो मतलब वो कहाँ कलेक्ट होगा, वो यहाँ पर कलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर वो यहाँ पर कलेक्ट हो गया तो ये तो यहीं पे था स्केल आपका, तो इतनी हाइट का क्या। तो इसलिए हम कोई भी जो स्केल है ना वो बैरोमीटर के साथ हम अटैच नहीं कर सकते। एक बार इसका लेवल चेंज हो जाता है तो हमें इसके सरफेस से ही मेजरमेंट लेनी पड़ती है कि इसकी हाइट एग्जैक्टली क्या है। तो इसलिए हम कोई भी स्केल इसके साथ जो है वो अटैच अपना नहीं कर सकते। क्लियर हो गया? सो, कहने का मतलब यहाँ पे यही है जो मैंने आपको बताया वही यहाँ पे एग्जैक्टली लिखा हुआ है। तो कहता है कि the free surface of the mercury in the trough will not remain coinciding with the zero mark of the scale if a scale is fixed with it to measure the barometric height. I hope आपको ये जो बैरोमीटर है ये सब बातें समझ में आ गई होंगी। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने स्टडी किया Simple Barometer के बारे में। आई होप आपको आज समझ में आ गई होगी अच्छे तरीके से कि एक्चुअली में बैरोमीटर क्या होता है, कैसे काम करता है, हम मरकुरी का इस्तेमाल क्यों करते हैं, हम पानी का इस्तेमाल क्यों नहीं करते, लेकिन फिर भी इसके क्या डीमेरिट्स हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.